राजस्तान से बड़ी खबर आ रही है कि राजस्तान मंत्री मंदल में होने वाले फेर बदल में बले ही अभी थोड़ा और वक्त लगेगा लेकिन सचीन पाइलेट के मुश्किलों की गड़ी अब समाप्त होती हुई नजर आ रही है अगर देखा जाए तो सचीन पाइलेट के समर्तकों ने जिस तरह राजस्तान में सचीन पाइलेट के कामों का गुणगान किया है और खुद राजस्तान की जनता सचीन पाइलेट को अपना हीरो मानती है उसे देखकर सोनिय गांदी ये समझ चुकी है कि राजस्तान कोंग्रे का बविश्य सचिन पाइलेट ही है और सचिन पाइलेट जैसा नेता को इतनी आसानी से सोनिय गांधी दूसरी पार्टी में नहीं जाने देगी इसलिए अब सोनिय गांधी का पूरा फोकास राजस्तान कॉंग्रेस की तरफ है राजस्तान कॉंग्रेस के प्रबारी अजेम आक तराजनेतिक कद असो गेलोत के लिए मुश्किले खड़ी करता हुआ दिखाई दे रहा है। आपको बता दे सुनिया गंदी जिस तरे से सचिन पाइलेट पर मेरबान हो रही है। इससे सचिन पाइलेट के पसीने छूड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। और माना जा रहा है कि सोनिया गंदी अब सचिन पाइलेट की नाराजगी को जल्दी समाप्त करने वाली है और अजस्तान कॉंग्रेस में सचिन पाइलेट को बड़ी जिम्मेदारी भी दी जाने वाली है दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो शेर और अपनी राई कमेंट वाक्स में जरूर दें धन्यवाद